और हॉट सीट के मायने अब के जो मामलो है, कांग्रेस ही लारे को नहीं फटकारा यहाँ ठोकी अब के बात छोड़ो। और अब के जो माहौल है, बात करो नहीं, मैं हकरो समझूं और माँ के हिसाब में बात करनी पड़े अबार, क्योंकि थोड़ो सो अगर छिगो ना बचे उठे थे लाल बात छोड़ो।
वैशाली साड़ीज, दुल्हन लहंगे, फैंसी लहंगे, साड़ियों की सभी रेंज का एकमात्र शोरूम वैशाली साड़ीज, घंटाघर के पास, सुजानगढ़।
नमस्कार, scn sujla में आपका स्वागत है। मैं हूं shiv kumar tiwari। Rajasthan में सात सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। ये बहुत बड़ा चुनाव कहा जा सकता है क्योंकि राजस्थान में आज तक इतना बड़ा उपचुनाव नहीं हुआ है। दो, तीन, चार सीटों पर हो सकता है, सात सीटों पर चुनाव है। इस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार राजस्थान में है और ये भी कहा जा सकता है कि इस समय भाजपा की प्रतिष्ठा दांव पर है। लेकिन अगर कोई हॉट सीट है पूरे सात सीटों में तो वो khinwsar की सीट है, जहां से ये सीट खाली हुई है हनुमान बेनीवाल के सांसद बनने के बाद में। और आरएलपी ने हनुमान बेनीवाल ने अपनी धर्मपत्नी को कनिका को उम्मीदवार बनाया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने rewantram danga को, तो कांग्रेस ने एक बहुत पढ़ी लिखी और एक बहुत अच्छी महिला को इस सीट पे उतारा है, डॉक्टर रतन चौधरी जी, जो कि पूर्व विधायक महाराम जी की पुत्रवधु हैं और बड़ा राजनीतिक घराना है। और रतन जी की जो, जो, जो पति है वो रिटायर्ड आईएएस है, तो एक अच्छा आईपीएस, रिटायर्ड आईपीएस है। बहुत सारे नेता यहाँ पर इस समय बैठे हैं, आप देख रहे हैं। और आज चूंकि नामांकन का आखिरी दिन है तो आज कांग्रेस ने भी यहाँ पर नामांकन किया है। तो बहुत बड़ा कार्यक्रम नहीं रखा गया है पहले दिन, लेकिन जिले के दिग्गज नेता यहाँ पर उपस्थित है। तो सबसे पहले मैं कमेंट लूंगा रिद्धकरण जी लोमरोड़, जो कि पूर्व प्रधान है और बड़े जाट नेता है और आपकी बात को बड़ी गंभीरता से लिया जाता है। तो सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या समझते हैं? मैं हाँ नहीं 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 खड़े जाए, कोई दिक्कत नहीं, अरे जवान व्यक्ति है, कोई दिक्कत नहीं है। सर चुनाव इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि सात सीटों में ये नागौर सीट हॉट सीट मानी जा रही है और हमेशा जब नागौर सीट की बात आती है तो जाट बेल्ट की बात पहले आती है। तो तीन, तीन, तीनों पार्टियों के कैंडिडेट है, दो महिलाओं की टक्कर है, kanika beniwal हनुमान बेनीवाल ने मैदान में उतारा है, रतन चौधरी जी, डॉक्टर रतन चौधरी जी है, एक और डांगा जी को उतारा है। तो क्या लग रहा है, किस तरह के आपको समीकरण लग रहा है इस समय?
आज जो उपचुनाव हुआ khinwsar को, आज फार्म भरने की आखिरी तारीख है और हगली पार्टियां आज फार्म भरी और अबार जो माहौल है, कांग्रेस आपको फार्म भरी, बीजेपी आपको भरी, आरएलपी आपको फार्म भरी।
जी, जी।
और फार्म भरने के बाद में वास्तव के मायने आप बात की बात कियो थे, हॉट सीट में कोई फर्क को नहीं। और हॉट सीट के मायने अब के जो मामलो है, कांग्रेस ही लारे को नहीं फटकारा यहाँ ठोकी अब के बात छोड़ो। और अब के जो माहौल है, मारे हिसाब मैं तय है कि भाई कांग्रेस बहुत पुरानी पार्टी है, मजबूत पार्टी है और कांग्रेस का जगह कार्यकर्ता है, मैं ठेठ जानकार जमीन जुड़ा कार्यकर्ता है। और अब के जो चुनाव हुई खींवसर को बहुत महत्वपूर्ण चुनाव हुई और आज तो शुरुआत है, इस शुरुआत पर आज नामांकन कर भर्जन की बात है। आज आप चुनावी बिसात जगी है, जाजम जगी है, बिसीज की अब मुंडा के ठा पड़ी काई हुई काई नहीं हुई। लेकिन मैं जता भी कार्यकर्ता जिले का खींवसर का चारू मेरू आया, हगड़ा में जोश है, जोश बड़ो भारी जोश है। और वास्तव के मायने सवाई सिंह जी चुनाव लीडरा है और जगह डॉक्टर रतन चौधरी जगह है, डॉक्टर रियोड़ी है और अभी बड़े घराने की बेटी है और बड़े घराने की बहू है।
बिल्कुल
इन वास्ते जानकारी में कोई कमी नहीं है और कार्यकर्ता जगह मैं हाँ मामे कोई कमी नहीं है, फटकारा जोर उठोगा, चिंता ही मत करो।
प्रधान जी फटकारे तो आप हम हमेशा ही लेते हैं, इस बार कौन सा नया फटकारा है? फटकारा तो हमेशा ही चलते हैं आपके।
नहीं यहाँ साहब पूरे हिंदुस्तान की नजर है, क्योंकि पहल के मैं जगह हा भी मैं हा कहीं ना वो जो समझौते में, और अब के गठबंधन में हा, और अब के माँ को खुद को मामलो है, अब के गठबंधन को नहीं, अब के माँ को खुद को मामलो है।
अच्छा गठबंधन में,
ये वास्ते अब के जो मामलो है ना, फटकारा जरा ही फटकारा की बात करा या थोड़ी करा मैं।
तो कोई फटकारा सुनाओ एक।
अब अब आज तो की नहीं सुना, अब आज चुनावी माहौल है और ज्यों ज्यों चुनाव चाल ही ना लाग वो करी।
अच्छा अच्छा, मैं वोटों की ध्रुवीकरण की बात होती है, आप बड़े जाट नेता है तो तीनों कैंडिडेट जाट है, तो आपको क्या लग रहा है समीकरण कैसे बदलेंगे इस बार?
ध्रुवीकरण को और नागौर है, इन नागौर में ध्रुवीकरण हगड़ा करने मैं को अपने आप बदल दी थे देख क्यों जाओ।
सर एक सवाल आपसे और करना चाहूंगा, रिद्धकरण प्रधान जी साहब, एक, एक सवाल आपसे और महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि आज आप मूड कम लग रहे हैं मुझे बातचीत करने में। <laughs> एक सवाल बहुत जरूरी सवाल है, वरना हाँ मैं कह रहा हूँ फटकारे मैंने अभी इनका बहुत वायरल हुआ मेरा वीडियो।
यह है कि हगड़ा में कंप्यूटर लिखो मैं ही हूँ और थे आप मार्कन करो थे को ताको थोड़ो आ थोड़ो सो कम कहीं मैं तो मांकान हूँ तो कांग्रेस के हिसाब मैं तो रोज नहीं जोर हूँ भैया कहीं बात करो थे यार की क्या बात की हो तो यहाँ के भाई आज थाको मूड थोड़ो यहाँ नहीं करना चाहिए था मैं माको मूड कांग्रेस के लिए हर में रेडी रेट रहे कोई कम नहीं है कराई।
देखिए <laughs> हमेशा ही रहे। मैं, मैं सवाल ये करना चाहूँ, एक आपने तो एक अच्छी बात कही कि मैं कम पढ़े लिखा हूँ। नागौर ये राजस्थान का वो क्षेत्र जो कम पढ़ा लिखा था हमेशा, और यहाँ पर लोगों को भावनात्मक रूप से प्रभावित करके यहाँ पर वोट लिए जाते थे। लेकिन अब क्योंकि मैं पत्र और मैं जानता हूँ कि अब यहाँ पर जो मुख्य मुद्दे वो भी काम करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको नहीं लग रहा है कि आज भी जो है वो यहाँ की राजनीति है वो एक दो लोगों के इर्द गिर्द घूम रही है? आपको नहीं लग रहा था? क्योंकि अभी जो घटना हुई खरनाल में, भाजपा आरएलपी के कार्यकर्ता किस तरह से वहां पर भिड़ गए थे, किस तरह से वहां पर पूरा वीडियो पूरी देश में देखा गया था, तो आपको क्या लग रहा है ये सब चीजें क्यों होती है इस क्षेत्र में?
आजकल सोशल मीडिया है और सोशल मीडिया सगड़ा लोग देखे जना माने बताने की जरूरत ही कौन पड़े, सब लोग देखे।
जी। जी।
दूसरी बात है कि कांग्रेस अनुशासन पार्टी है और मैं तो आज चाहूँ कि माने मैं माँ को खुद को कांग्रेस को काम करा, कांग्रेस के हिसाब उतारला लाला क्या ही चले नहीं चले कटी की करे माने कहीं मतलब माने तो कांग्रेस की नींद राखनी है।
जी।
माँ की एक ही निशान है कि जो को अर्जुन को जो को तीर होनी मछली के आंख में लागणु तो माँ को तीर हो एक कांग्रेस कामयाब होनी क्यों शुरू जीतनी माँ को इरादो हो एक ही है।
मछली नहीं, अभी आप सवाल मेरा समझ नहीं पाए हैं
मैं, मैं आपको सवाल पूरा समझ को और पूरी समाज की बात है, लेकिन मैं और जो बात है बात करो नहीं मैं हकरो समझूं और माँ के हिसाब में बात करनी पड़े अबार, क्योंकि थोड़ो सो अगर छिगो ना बचेड़ उठे थे लाली बात छोड़ो।
तो आप उसको बताइए। आप देखिए, बहुत समझदार, ये कह रहे पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन एक मिनट, बहुत समझदार इंसान है और ये जानते हैं कि यहाँ पर जाति से संबंधित कोई भी ऐसा कमेंट आ गया तो चुनाव को प्रभावित कर सकता है। लेकिन बहुत गरमाया हुआ माहौल यहाँ पर है। आप जानते हैं कि अभी तेजाजी जयंती पर जो कुछ हुआ था मंच पर आरएलपी और बीजेपी के बीच में, शायद मैं इसीलिए आपसे ये सवाल करना चाहता था। लेकिन एक चीज जरूर है कि ये चुनाव बहुत जबरदस्त होने वाला है, त्रिकोण संघर्ष हो रहा है। आरएलपी में हनुमान बेनीवाल की धर्मपत्नी कनिका जी को टिकट दिया है, पढ़ी लिखी महिला है, बहुत अच्छा बोलती है। वहीं कांग्रेस ने जिस प्रत्याशी को उतारा है डॉक्टर रतन चौधरी, बहुत बुद्धिजीवी महिला मानी जाती है, उनके पति आरपीएस रिटायर्ड, आईपीएस रिटायर्ड है, तो निश्चित रूप से एक अच्छी टक्कर यहाँ पर। हाँ, जिलाध्यक्ष जाकिर जी से बातचीत करना चाहूँ सर, बहुत बहुत स्वागत आपका, क्योंकि बड़ा दायित्व है, जिलाध्यक्ष हैं और बड़ा चुनाव है, सात सीटों में Khinwsar सीट को हॉट सीट माना जा रहा है, तो क्या रणनीति है, क्योंकि आरएलपी से ये सीट छीनने का एक बहुत बड़ा दायित्व जिलाध्यक्ष पर भी होता है, कैसे इस जबड़े से निकालेंगे इस जीत को?
देखो, सबसे पहले मैं हमारे राजस्थान प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश गोविंद सिंह डोटासरा का धन्यवाद देता हूं कि इन्होंने डॉक्टर रतन देवी को Khinwsar से प्रत्याशी बनाया। रतन चौधरी कोई मतलब एक जाना पहचाना चेहरा है, सवाई सिंह जी घरवाली है और जिस तरह से इनके ससुर भी एमएलए यहाँ से रहे हुए। सवाई जी को जब टिकट पिछली बार कांग्रेस ने दिया था, उस टाइम सवाई जी ने बहुत ही दमदार चुनाव लड़ा था, करीब अड़सठ सत्तर हजार अड़सठ सत्तर हजार वोट लिए थे और 20 सालों से यहाँ पे कांग्रेस की सीट नहीं निकल रही है।
हाँ, क्लोज चुनाव हुआ था काफी।
तो अब के जब ये सीट को का चल रहा था, क्यों लोगों को मतलब ऐसा समझते थी गठबंधन में रहेगी या कांग्रेस अलग से लड़ेगी, तो जिस तरह से हनुमान बेनीवाल साहब पहले से कह रहे थे मेरा गठबंधन दिल्ली से है और राज्य के अंदर अभी उनका कोई ज़्यादा विचार नहीं हो रहा था। तो मैं तो ये कहना चाहता हूँ बहुत कीले स्थिति है। जब पिछला विधानसभा चुनाव हुआ था 10 महीने पहले, तब आरएलपी 2050 वोटों जीती थी। तो पार्लियामेंट का गठबंधन हुआ कांग्रेस साथ में, तो आरएलपी प्लस कांग्रेस जीती है साढ़े चार हज़ार वोटों से। तो मतलब इससे जाहिर होता है कि कांग्रेस के वोट यहाँ ज़्यादा है और ये मतलब जो तीन संघर्ष है इसके हिसाब से हम बिल्कुल निश्चित है, क्योंकि कांग्रेस एकजुट होकर लड़ेगी।
जी जी।
अब के चुनाव जो हो रहे हैं, ये सात विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं ना, उसमें कांग्रेस एकजुट होकर लड़ेगी। हमारे नहीं, पहले भी लड़ी थी, मतलब अब के पहले 200 विधानसभा के अंदर कोई नेता वहाँ जा रहा, कोई यहाँ आ रहा, कोई कुछ टाइम नहीं मिला था।
पहले नहीं लड़ी एकजुट होकर?
अब सारे के सारे नेता हमारे शीर्ष नेतृत्व है, जैसे अशोक गहलोत साहब है, डोटासरा साहब है, सचिन पायलट साहब है, और भी हमारे एआईसीसी से कई नेता यहाँ आएंगे। और पहली बार ये कांग्रेस संगठन के अंदर मजबूती मिल रही है, लोगों में खुशी है कि कांग्रेस पार्टी का प्रत्याशी उतारा गया है और जोश और खरोश के साथ हम लोग चुनाव ये बिल्कुल लड़ने जा रहे हैं और इससे कई समीकरण अब आउट भी हो गए। निश्चित रूप से हम ये सीट निकालेंगे।
बिल्कुल, जिलाध्यक्ष जी काफी आत्मविश्वास में भरे नजर आ रहे हैं। तो मैं उस व्यक्ति से बातचीत करना चाहूँगा जिन जिनको बहुत सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है, रिटायर्ड आईपीएस है और आपकी धर्मपत्नी जी चुनाव लड़ रही है, आपने भी चुनाव लड़ा है और काफ़ी अच्छा चुनाव लड़ा गया था। तो सर मैं बातचीत करना चाहूँगा, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि ये नागौर का सौभाग्य है कि एक अच्छे परिवार से और एक अच्छी पढ़ी लिखी महिला को टिकट दी जा रही है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
तो क्या लग रहा है सर, किस तरह का आत्मविश्वास है मन में, क्योंकि आपका तो एक राजनीतिक घराना है, पिताजी भी विधायक रहे हैं, प्रधान रहे हैं।
आप सही फरमा रहे हैं। हमारा सबसे पहले तो कांग्रेस पार्टी के जो आला कमान है, सोनिया जी, राहुल जी, प्रियंका जी, उनको हार्दिक रूप से धन्यवाद है कि उन्होंने हमें इस विश्वास के काबिल समझा कि ये कांग्रेस के साथ रहेंगे तो कांग्रेस का ग्राफ बढ़ेगा।
जी। जी जी जी। जी।
तो इस विश्वास से हमारे प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह जी, गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब ने हमें इसके लिए कहा कि ये khinwsar सीट है, इसके लिए बहुत सारी चीज़ें बोली गई है khinwsar सीट के लिए।
मैं खड़े, हाँ।
मैं वो सारी चीज़ें बताना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ, जैसा मेरे को प्रदेश अध्यक्ष ने विश्वास जताया कि सवाई सिंह जी ये सीट निकलनी चाहिए, तो मैं उनको ये विश्वास दिला सकता हूँ कि आपका सहारा रहेगा, आपका साथ रहेगा। और ये सभी यहाँ जो बैठे हैं, कांग्रेस के अध्यक्ष मनोज जी मेघवाल, एमएलए साहब, रिद्धकरण जी और हमारे पूरे गांव की ये सारी जनता बैठी है। मैं इन जनता की अपेक्षाओं पे खरा उतरूंगा और ये सीट कांग्रेस की झोली में आएगी। और मैं वादा कर, मैं वादा करता हूं कि khinwsar vidhan sabha से इस बार कांग्रेस एक लाख वोटों से ज़्यादा आगे आएगी, यानी एक लाख वोट से कम नहीं आएंगे और हमारी जीत बड़ी भारी होगी। और इसके चर्चे पूरे राजस्थान में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में होंगे और हिंदुस्तान के बाहर भी होंगे, ये आप देखेंगे।
बिल्कुल।
रतन चौधरी डॉक्टर है, और मैं पुलिस में रहा। मैं संक्षिप्त बताना चाहता हूँ कि चौंतीस साल की पुलिस की सेवा में मैं जहाँ भी रहा, राजस्थान के किसी भी कोने से कोई भी व्यक्ति मेरे पास आया तो मैंने बिना भेदभाव के, बिना उसका अमीर है गरीब है, मैंने कहा ये मेरे पास आया है तो मेरे को उसकी मदद करनी चाहिए और मैंने तत्काल मदद करी, बिना किसी जाति धर्म समाज को भेदभाव किए मैंने काम किया और ये मेरा काम बोलता है।
हाँ जी बिल्कुल।
तो मेरे को पहली बार कांग्रेस ने टिकट दिया तो मुझे सत्रह दिन में सत्तर हजार के करीब मेरे को वोटों से पहुंचाया। तो इस बार मेरी पत्नी डॉक्टर है जिसने भी चालीस साल से सेवा कर रही है आम लोगों की, और ये भी एक समाज सेवा का काम है और मुझे उन पर पूर्ण भरोसा है कि वो राजस्थान के पूरे प्रदेश के, देश के और खींवसर की जनता के, नागौर की जनता के लिए वो अपना सामाजिक, सोशल, गरीब कल्याण और जो डॉक्टरी के पैसा लिया वो सब में उसकी मदद करेगी, सबके साथ चलेंगी और हम सबको साथ लेके चलेंगे।
बिल्कुल।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
देखिए, पुलिस महकमे के बड़े अधिकारी होने के बाद में भी सवाई सिंह जी की जो सादगी है, जो सरलता है, वो इस क्षेत्र में चर्चा का विषय रहती है। बहुत सरल, बहुत सादगीपूर्ण व्यक्तित्व है और कह रहे हैं कि हमारा परिवार जो है वो सेवा में जुड़ा है। आपने पुलिस के माध्यम से सेवा की है, धर्मपत्नी रतन जी ने डॉक्टर होकर इस क्षेत्र की सेवा की है, तो वो सेवा जो है वो हमारे लिए पक्ष में बनेगी और दावा करें कि एक लाख से ज्यादा वोटों से हम जीतेंगे। डॉक्टर रतन जी से बातचीत करने से पहले मैं, मैं अब एक कमेंट लेना चाहूंगा। हमारे सुजानगढ़ के विधायक मनोज मेघवाल जी भी यहाँ पर पहुंचे हैं और प्रभारी है बिल्कुल चुनाव के, तो मनोज जी एक बार प्लीज। तो इस सीट के प्रभारी मनोज मेघवाल जी जो कि सुजानगढ़ से विधायक है, मनोज जी क्या कहना चाहेंगे? आज नामांकन का आखिरी दिन है और आज नामांकन हुआ है और उसके बाद में सभा भी हो रही है, तो क्या लग रहा है आपको, क्या रणनीति कांग्रेस की रहेगी, क्योंकि त्रिकोण संघर्ष क्लियर दिख रहा है?
देखिए, परसों रात को टिकट फाइनल हुआ है और कल लोगों को मैसेज किए हैं, टिकट लास्ट क्षण में फाइनल हुआ है और अब आने वाले दो तीन दिनों में पूरी रणनीति, पूरी जोश के साथ कांग्रेस फील्ड में उतरेगी। आज से हम बैठ के अब नामांकन के बाद में आगे का प्रोग्राम तय करेंगे कि आने वाले पंद्रह दिन में हमने किस तरह से प्रचार में निकला, किस तरह से कार्यकर्ताओं से संपर्क करना है और कैसे जन जन तक कांग्रेस के कार्यकर्ता को पहुंचना है और एक जोरदार प्रचार अभियान चलाकर जो तेरह तारीख को मतदान होगा उसमें कांग्रेस नंबर वन रहेगी, मुझे पूर्ण विश्वास है।
मैं, मैं हमेशा देखता हूं कि आपके चुनाव पर जो आपकी समीक्षा होती है बहुत सटीक होती है। मैंने अनेक बार आपसे बातचीत की है। ये चुनाव बहुत क्लोज चुनाव है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी हमने देखा है, फिर लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस और आरएलपी बहुत ही टक्कर में रही है और बीजेपी भी आसपास में रही है। तो कितनी बड़ी चुनौती है कांग्रेस के लिए सीट निकालना, क्योंकि हॉट सीट है राजस्थान की।
देखिए, चुनाव तो अब बनेगा ही है।
चुनाव अब बनेगा और आप देखोगे कि जिस तरह से पिछले उपचुनाव हो, चाहे 2018 का चुनाव हो, जिस मजबूती से आज कांग्रेस ने लड़ा था, सवाई सिंह जी खुद पिछला चुनाव लड़ा था और नज़दीक मुकाबले रह गए थे। उपचुनाव भी कांग्रेस बहुत थोड़े से मार्जिन से रह गई जी, हरेंद्र जी ने लड़ा था। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का और आरएलपी का गठबंधन था और उस गठबंधन की बदौलत आरएलपी का सांसद यहाँ से चुना गया था। और अब कांग्रेस अपने बूते पर लड़ रही है, अपने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के दम पर लड़ रही है और जनता के विश्वास पर लड़ रही है। जोरदार चुनाव होगा कांग्रेस और मुझे पता है कि फतेह।
अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल, चुनाव उपचुनाव की घोषणा होते ही दो बड़े नेता, जाट नेता, एक और हनुमान बेनीवाल, दूसरा गोविंद सिंह डोटासरा, एक दूसरे पर हमले शुरू हो चुके हैं। हनुमान बेनीवाल ने कहा है कि एक कांग्रेस का नेता जो गमछा घुमाते हुए घूमता है, क्लियर उनका इशारा गोविंद सिंह डोटासरा की तरफ है। तो क्या लग रहा है कि दोनों में कौन भारी पड़ने वाला है?
देखिए, वो कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष हैं, जो जनता की भावना है, जो कार्यकर्ता की भावना है, उस भावना पे बोलते हैं, उस भावना पर जो बात होती है वो करते हैं। लोक देवता पर लोग अगर पसंद करते हैं तो उनकी बात को स्टेज तक पहुंचना, लोगों तक पहुंचना कोई बुरी बात नहीं है। और अगर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के बात बारे में कोई ओछी टिप्पणी करता है, गलत टिप्पणी करता है, तो न तो कांग्रेस का कार्यकर्ता उसको सहन करेगा और न जनता मानेगी उसको।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद विधायक मनोज मेघवाल जो कि प्रभारी है सीट के, और कह रहे हैं कि कांग्रेस अच्छी भाषा का इस्तेमाल नहीं करता है और कोई करता है तो उसका जवाब दिया जा सकता है। तो आज से हमने कुछ बड़े नेताओं से यहाँ पर बातचीत की है जो कि राजस्थान के सात सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं और कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती, क्योंकि कहीं ना कहीं खबरें आ रही थी गठबंधन गठबंधन, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। दोनों कांग्रेस और आरएलपी अपने अपने हिसाब से, और दोनों महिला कैंडिडेट है और दोनों ही पढ़ी लिखी हैं, कनिका बेनीवाल हनुमान बेनीवाल की धर्मपत्नी जी और वहीं सवाई सिंह जी की धर्मपत्नी डॉक्टर रतन चौधरी जी के बीच में यहाँ पर ये मुकाबला होने वाला है। तीसरी अगर पार्टी बात करें भारतीय जनता पार्टी की है तो त्रिकोण संघर्ष में देखते हैं कौन बाजी मारता है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि राजनीति पूरी तरह से पहले दिन ही गर्माई हुई नजर आ रही है। ऐसे sujla के लिए मैं shiv kumar tiwari अपने सहयोगी बजरंग सेन के साथ आप सबका धन्यवाद, नमस्कार।